जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SHARMA FANTASY GROUP में। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे ICC men's T20 world cup qualifier match के बारे में। ये मैच दोस्तों हांगकांग और युगांडा के बीच खेला जाएगा। और दोस्तों ये जो मैच है हांगकांग और युगांडा का, ये मैच दोस्तों दोपहर को एक बजे से स्टार्ट होगा। और साथ ही साथ बता दूं, जो हम लोग का फाइनल जो टीम होगा वो दोस्तों मैं आपको टॉस के बाद that means twelve thirty के बाद मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। दोस्तों SHARMA FANTASY GROUP Telegram channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा दोस्तों, नहीं तो आपको कमेंट सेक्शन का जो फर्स्ट वाला कमेंट होता है वहां पर भी दोस्तों आपको लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि देखो फाइनल टॉस के बाद जो भी अपडेट होगा वो मैं सभी कुछ आपको टेलीग्राम पर शेयर करूँगा। Final small league grand league का टीम दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम पर ही शेयर करूँगा और final playing eleven pitch report जो भी आएगा वो सभी दोस्तों आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। तो दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। और बता दूं दोस्तों इस वीडियो में दोस्तों दोनों टीमों का सबसे पहले तो हम लोग प्लेइंग इलेवन डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ दोस्तों आपको ए टू जेड दोनों टीमों के प्लेयर का मैं स्टैटिक्स बताऊंगा जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग का टीम बनाने में। और दोस्तों वीडियो के अंत में मैं आपको एक स्मॉल लीग का बेहतरीन कॉम्बिनेशन बताऊंगा और साथ ही साथ दोस्तों आप किस तरह से तीन से चार इंपॉर्टेंट ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बना सकते हो हांगकांग और युगांडा वाले मैच में दोस्तों, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और साथ ही साथ दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन आप किस तरह से रोटेट कर सकते हो इस मैच में, वो भी चीज़ दोस्तों वीडियो के अंत में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है दोस्तों आप सभी के लिए। तो वीडियो के लिए दोस्तों एक लाइक भी जरूर करना और अभी तक आपने दोस्तों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे मेरा वीडियो कभी भी आएगा आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और दोस्तों आप ईजिली मेरे वीडियो को देख सकते हो, कॉम्बिनेशन समझ सकते हो और आप खुद से टीम बना सकते हो और कॉन्टेस्ट विन कर सकते हो। बात करें दोस्तों इस मैच का, तो ये जो मैच है ये मैच खेला जाएगा क्वींस स्पोर्ट क्लब में। और यहाँ का दोस्तों पिच रिपोर्ट का बात करें तो दोस्तों बैलेंस विकेट मिलेगा और बैटिंग फ्रेंडली मिलता है। मैक्सिमम टाइम दोस्तों बैट्समैन को यह ग्राउंड बहुत ज़्यादा फेवर करता है। आप एवरेज स्कोर ही देख सकते हो 160 और 180 के बीच में रहेगा। और दोस्तों एवरेज विकेट एक मैच में 10 से 12 विकेट गिर रहा है। इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक सोलह मैच हुए हैं, जिसमें दस मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया और दोस्तों छः मैच बैटिंग सेकेंड करने वाली टीम ने विन किया है। और दोस्तों बात करें हांगकांग का, तो दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक हांगकांग ने चार मैच खेला है, दो मैच विन किया और दोस्तों दो मैच इन्होंने लॉस किया है। बात करें दोस्तों इनके ओपनर का, तो दोस्तों निशासत खान इनके ओपनिंग में आएंगे। इनका आप देख सकते हो स्टैटिक्स इस टूर्नामेंट में अभी तक चार, सात, छः और इक्यावन, दो मैच में दोस्तों इन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है और अच्छे ऑप्शन भी है दोस्तों ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन के।
एजाज खान दोस्तों इस टूर्नामेंट में बॉलिंग बैटिंग दोनों की है, सात रन तीन विकेट, आठ रन एक विकेट, तीन रन एक विकेट, बीस रन एक विकेट। बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के स्मॉल लीग में भी। तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप लोग स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ड्रॉप मत करना, नहीं तो दोस्तों आप लॉस कर जाओगे। बाबर हजाद दोस्तों पाकिस्तान के बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, इनका आप रिकॉर्ड देख सकते हो अभी नौ, बारह, एट्टी सिक्स और तेरह। एक मैच में दोस्तों इन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है, लेकिन बता दो दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक है, आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। यदि दोस्तों हांगकांग की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है, सेकेंड बैटिंग करे तो दोस्तों आप कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना। के साथ दोस्तों बहुत ही अच्छे फॉर्म में दिखे इस टूर्नामेंट में, आप देख सकते हो सैंतीस run zero wicket, तेरह run zero wicket, पाँच रन जीरो विकेट, तीस रन एक विकेट। दोस्तों पिछले मैच में इनको ओवर ही नहीं मिला था, नहीं तो दोस्तों विकेट तो हंड्रेड परसेंट लेके। ऑलराउंडर दोस्तों अच्छे हैं, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करना। कैप्टन वाइस कैप्टन करने के लिए दोस्तों मैं नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो पिछले मैच में मैंने वाइस कैप्टन किया था लेकिन इनको बॉलिंग ही नहीं दिया गया। बॉलिंग मिलता था दोस्तों दो तीन विकेट इनको हंड्रेड परसेंट मिल जाता, तो इसको ध्यान में रखते हुए आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना। जिशान अली दोस्तों उतने खास नहीं दिखे इस टूर्नामेंट में, आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे, लेकिन दोस्तों इनके साथ आपको जाना पड़ेगा क्योंकि देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में बेहतर ऑप्शन है ही नहीं। नीचे दोस्तों आपको यासीन मुर्तजा दिख रहे हैं, इनका आप स्टैटिक्स देख सकते हो, उतना खास नहीं रहा है अभी परफॉर्मेंस। हाँ जो फर्स्ट मैच हुआ था उसमें इन्होंने शानदार बॉलिंग किया था, चार ओवर में तीन विकेट लिया था। नीचे दोस्तों शाहिद बादशाह उतने खास नहीं दिखे, आप इन्हें ड्रॉप करके चलना। ईशान खान दोस्तों अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, छः रन एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट। देख सकते हो कितने बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। इन्हें दोस्तों आप लोग स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में से किसी में भी ड्रॉप मत करना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्कॉट मैकरानी दोस्तों बहुत ही खराब फॉर्म में चल रहे हैं, इनको आप ड्रॉप करके चलना। आयुष शुक्ला प्लेयर अच्छे हैं बट यही है इनको उतना खास बॉलिंग बैटिंग नहीं मिल रहा है, इसलिए दोस्तों परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है। एम गाफर ने दोस्तों अच्छा बॉलिंग किया इस टूर्नामेंट में, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और एक विकेट, अच्छे ऑप्शन है, बॉलिंग सेक्शन में आपको दिख, दिख जाएंगे। बात करें दोस्तों हांगकांग की तरफ से स्टार्टिंग ओवर कौन करेगा दोस्तों, ए खान और ई खान करेंगे, और डेथ में भी दोस्तों यही करने वाले हैं, ए खान और ई खान। दोस्तों ये चीज़ को ध्यान में रख के आप लोग टीम बनाना। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों युगांडा का। दोस्तों युगांडा ने इस टूर्नामेंट में अभी तक चार मैच खेले हैं, एक मैच विन किया और तीन मैच लॉस किए। दोस्तों ओपनिंग में आपको दिखेंगे सियाजी, इन्होंने दो मैच अच्छा परफॉर्म किया दोस्तों, दो मैच में टोटली फ्लॉप गए हैं। रोनिक पटेल खिलाड़ी अच्छे हैं दोस्तों, लेकिन दोस्तों इनका फॉर्म उतना खास नहीं चल रहा है, इसलिए आप ड्रॉप करके चलना। अली साहब दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है, अट्ठाईस रन एक विकेट, अड़तालीस रन जीरो विकेट, उन्नीस रन जीरो विकेट और एक रन, अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं दोस्तों। आपको एक से दो मैच में ही फ्लॉप दिखेंगे, लेकिन आपको ये दोस्तों चार ओवर करा रहे हैं बॉलिंग और बैटिंग में भी दोस्तों आप देख सकते हो फर्स्ट राउंड आ रहे हैं, तो काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है। नीचे दोस्तों नाकरानी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कैप्टन वाइस कैप्टन यदि आप युगांडा को हल्का सा भी फेवर करते हो, थोड़ा सा भी देखो फेवर मत करना वही सही रहेगा, लेकिन करते हो तो उसमें आप वाइस कैप्टन जरूर करना। इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो, ग्यारह रन चार विकेट, तेरह रन जीरो विकेट, सत्रह रन एक विकेट, नौ रन दो विकेट, बहुत ही सही ऑप्शन है। नीचे दोस्तों आपको विस्पा दिख रहे हैं, इनका उतना खास परफॉर्मेंस नहीं रखा है, इनका ड्रॉप करके चलना। नीचे दोस्तों आपको फ्रैंक एकवांसा दिख रहे हैं, इनका परफॉर्मेंस बहुत ही घटिया रहा है, ड्रॉप करके चलना। दोस्तों सेम एकिनम को भी ड्रॉप करना। लेकिन दोस्तों निसुबोंगा काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। यदि दोस्तों युगांडा की टीम फर्स्ट बॉलिंग कराती है तो दोस्तों इनको तो आप ड्रॉप करना ही नहीं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जुमा मियाजी दोस्तों उतने खास ऑप्शन नहीं है, फर्स्ट मैच में इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन कमज़ोर टीम था सामने, इसलिए दोस्तों अच्छा परफॉर्मेंस हो गया था, लेकिन बॉलर उतने खास नहीं है। बिल हसन दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सेम दोस्तों यदि युगांडा की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो इनको आप, आपके टीम में एनी how होने चाहिए, क्योंकि देख सकते हो ये आपको डेथ में बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे निसबंगा के साथ। तो दोस्तों इनको आप ड्रॉप मत करना, इंपॉर्टेंट पिक है। I hope दोस्तों जितना भी स्टैटिक्स मैंने आपको बताया ये आपको काफ़ी इजी वे में समझ में आया होगा। दोस्तों यदि आपको कोई प्रॉब्लम है और यदि आप एक्स्ट्रा स्टैटिक्स जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना, मैं तुरंत उसका रिप्लाई करूंगा और तुरंत दोस्तों उसका सोल्यूशन मैं आपको बताऊंगा। तब तक आप पूरे स्टैटिक्स का दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लेना, ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा जब आप कॉम्बिनेशन बनाने बैठो तो। और भाई लोग एक लाइक ज़रूर कर देना पूरे स्टैटिक्स के लिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों कर देना। अब हम लोग बात करते हैं आज के मैच में आप कॉम्बिनेशन कैसे बनाओगे। कॉम्बिनेशन में दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में आप जेड अली के साथ जाइएगा, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आप ट्राई कीजिएगा हांगकांग के प्लेयर आप अपने टीम में रखने का, बी हयात, एन खान और नीचे से दोस्तों के साथ, तीन बेहतरीन ऑप्शन है। यदि आप कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हो तो आप सेचाजी को ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं इन्हें ड्रॉप करके चलूँगा। और राउंडेड सेक्शन में ए खान, नेकरानी और अलीसा, तीन मेरे बेहतरीन ऑप्शन है। यदि आप जीएल खेल रहे हो तो दोस्तों आप मुर्तजा को जरूर ट्राई करना, इंपॉर्टेंट पिक है। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों मैं ई खान, नुसबंगा, गागर खान और नीचे से दोस्तों मैं बी हसन को रख रहा हूँ। इसके अलावा दोस्तों आपको कुछ खास ऑप्शन दिखेगा भी नहीं। कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों स्मॉल लीग में बहुत ही सिंपल रखना, A Khan captain vice captain Nekrani, नहीं तो Nekrani captain vice captain A Khan. ये दोस्तों बात हुआ हेड टू हेड और तीन मेंबर के लिए। यदि आप टेन मेंबर और मिनी जीएल खेल रहे हो तो दोस्तों एन खान बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है और नीचे से दोस्तों ई खान, दोनों बेहतरीन ऑप्शन है। मिनी जीएल का मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों। यदि आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ग्रैंड लीग में दोस्तों आप केसा और हयात को जरूर करना ट्राई। केसा को नहीं भी करोगे तो चलेगा, हयात को जरूर करना, बहुत ही कम लोग कर रहे हैं ट्राई, देख सकते हो। अभी मैं जब तक वीडियो बना रहा हूँ तीन परसेंट सिलेक्शन है, आप कर सकते हो। यदि दोस्तों हांगकांग की टीम फर्स्ट बैटिंग करे तो ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अभी के लिए दोस्तों ये टीम हम लोग का फाइनल टीम है। बाई चांस दोस्तों इस टीम में से कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो दोस्तों आप तुरंत टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मैं आपको फाइनल टीम प्रोवाइड कर दूंगा। और दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.